Hey guys, welcome to the new video. दोस्तों स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का फिर से आज की इस नए वीडियो पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लोन्स अगेंस्ट प्रॉपर्टी के बारे में। जी हां दोस्तों, आप अपने प्रॉपर्टी को गिरवी रख के बैंक या फिर एनबीएफसी से लोन कैसे ले सकते हो, पूरी डिटेल में आज हम बात करने वाले हैं। कितना interest rate इसका रहता है और कौन-कौन लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या ये बाकी होम लोन या फिर अदर लोन से बेहतर है, सारा कुछ जो है डिटेल में आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो है, तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखें, तभी आपको पूरा जो है प्रक्रिया समझ में आएगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रिक्वेस्ट आपसे, अभी प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले। दोस्तों अब आते हैं मुद्दे की बात पे कि लोन्स अगेंस्ट प्रॉपर्टी क्या होता है। देखिए दोस्तों, आ, कोई भी प्रॉपर्टी अगर आपके पास है जो रजिस्टर्ड है, या क्योंकि देखिए बैंक्स में जो भी प्रॉपर्टीज़ के बिहाफ पे आप लोन लेते हो उसका रजिस्टर होना काफ़ी ज़रूरी है। मतलब जो प्रॉपर्टी कच्ची प्रॉपर्टी होती है जिनका कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता है उसके बिहाफ पे बैंक आपको लोन कभी प्रोवाइड नहीं करता है। अलग अलग कैटेगरी में बैंक ने उनको बांट रखा है, निगेटिव एरिया प्रॉपर्टीज़, लाल डोरा की प्रॉपर्टीज़, या फिर जो पूरी रजिस्टर्ड प्रॉपर्टीज़ होती है जिनके पेपर्स पूरे होते हैं वो प्रॉपर्टीज़। तो आप दोस्तों जब भी बैंक्स में अपने प्रॉपर्टी के बिहाफ पे लोन लेते हो, चाहे वो आपका कॉमर्शियल हो या फिर रेसिडेंशियल हो, तो उसको lap कहा जाता है, मतलब लोन्स अगेंस्ट प्रॉपर्टी होता है। दोस्तों अब हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी की, कौन-कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है, इसके लिए क्या योग्यताएं हैं। दोस्तों लोन्स अगेंस्ट प्रॉपर्टी के लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है जिसके पास खुद का प्रॉपर्टी हो। जी हाँ दोस्तों, आप अकेले भी अप्लाई कर सकते हो अगर आपके पास कोई प्रॉपर्टी है। हालांकि दोस्तों इसमें अलग-अलग कंडीशंस ये होती है कि प्रॉपर्टी रजिस्टर होना चाहिए। अलग-अलग बैंक्स के अलग-अलग नॉर्म्स होते हैं, जैसे कि लाल डोरा की प्रॉपर्टी होती है, रजिस्टर प्रॉपर्टी होती है और निगेटिव एरिया की प्रॉपर्टीज होती है। तो बैंक ने अलग-अलग कैटेगरीज में इसको बांट रखा है। निगेटिव एरिया की प्रॉपर्टीज पे बहुत सारे बैंक्स लोन नहीं करते हैं, लेकिन बहुत सारे एनबीएफसी जैसे कि इंडिया बुल्स हो गया या फिर बजाज फाइनेंस हो गया, इस तरह के जो एनबीएफसीज है वो निगेटिव जो प्रॉपर्टीज होते हैं, निगेटिव एरिया की प्रॉपर्टीज होते हैं, उस पर भी फंडिंग करते हैं। दोस्तों हम बात करते हैं कि इसके लिए कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। तो दोस्तों कोई भी जो भारत का नागरिक है जिसकी एज 18 साल से लेके पैंसठ साल तक है वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। दोस्तों इसमें आपकी आय जो देखी जाती है वो काफ़ी मिनिमम देखी जाती है। क्यों? क्योंकि ये सिक्योर्ड लोन है, आपकी प्रॉपर्टी ऑलरेडी बैंक के पास होती है। तो अगर आप महीने के सात से दस हज़ार रुपये भी कमाते हो तो आप उसकी ईएमआई चुकाने के लिए समर्थ हो, ऐसा बैंक समझती है, क्योंकि बैंक के पास ऑलरेडी आपकी प्रॉपर्टी होती है। तो दोस्तों इसको आप सिंगल या फिर जॉइंट एप्लीकेंट में ले सकते हो। जैसे कि अगर प्रॉपर्टी दो या तीन लोगों के नाम है, जैसे कि मेरी नाम है और मेरे वाइफ का नाम है और या फिर मेरे ब्रदर के साथ है, तो तीनों मिल के इसको हम लोन ले सकते हैं। इसको को एप्लीकेंट बोलते हैं। तो आप सिंगल या को एप्लीकेंट के साथ ये लोन ले सकते हो। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आप इसको कैसे अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों इसको अप्लाई करने के लिए आपको बैंक या फिर कोई भी एनबीएफसी जैसे कि बजाज फाइनेंस हो गया या फिर इंडिया बुल्स हो गया, इस तरह के जो एन है ये लोन प्रोवाइड करती है। मेजरली सारे प्राइवेट बैंक्स, पब्लिक बैंक्स और एन जो है lap जो है प्रोवाइड करती है, क्योंकि दोस्तों काफ़ी पुराना लोन है और तो सारे बैंक्स के पास ये फैसिलिटी होता है प्रोवाइड करने का। तो दोस्तों आप जब भी बैंक जाओ तो आप बैंक में जो होम लोन डिपार्टमेंट है या फिर जो lap प्रोवाइड करता है वहाँ पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। और जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स है जैसे कि आपका सबसे पहले आपकी आईडी प्रूफ हो जाती है, जैसे आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड हो गया, और आपकी सबसे पहले एज जो लिमिट है वो 18 साल से लेकर पैंसठ साल के बीच में होनी चाहिए। आप क्या बिजनेस करते हो या फिर आपका इनकम स्रोत क्या है, आप सैलरीड पर्सन हो, उसकी जानकारी आपको बैंक को देनी होगी। उसके साथ ही दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण जानकारी ये होती है कि आपका प्रॉपर्टी रजिस्टर्ड है कि नहीं है और प्रॉपर्टी किस एरिया में पड़ता है, वो एरिया जो है नेगेटिव एरिया के अंतर्गत तो नहीं आता है। सारी जानकारी बैंक के द्वारा या एनबीएफसी कंपनी के द्वारा देखी जाती है, तभी वो आगे लोन के लिए आपको प्रोवाइड करते हैं। अब हम बात करते हैं दोस्तों interest rate की। दोस्तों interest rate जो होता है इसका पर्सनल लोन, होम लोन के मुकाबले में कम होता है। जी हाँ दोस्तों, क्यों? क्योंकि ये एक सिक्योर्ड लोन होता है, इसके में आपकी जो प्रॉपर्टी है ऑलरेडी बैंक के पास होती है। तो दोस्तों जो है इसका जो लोन का रेट है वो लगभग कम ही होता है, लेकिन ये बैंक टू बैंक वेरी करता है। जी हाँ दोस्तों, 10% से लेकर 15% के बीच में एनबीएफसीज और जो है अलग-अलग बैंक प्रोवाइड करती है। यहाँ पे मैं किसी पर्टिकुलर बैंक के बारे में नहीं बता रहा हूँ, मैं ओवरऑल प्रोसेस के बारे में बात कर रहा हूँ। तो आप कहीं से भी अप्लाई कर सकते हो, किसी भी बैंक से, जहाँ से आपकी सहूलियत हो आप वहाँ से इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों इसमें मिनिमम जो वैल्यू होती है वो दोस्तों 5 लाख रुपए से लेके आपको जो है यहाँ पे 10 सीआर तक का लोन यहाँ प्रोवाइड कराया जाता है। जी हाँ दोस्तों, पहले 1 या 2 सीआर तक का लोन होता था, लेकिन अभी दोस्तों यहाँ पे 10 सीआर मतलब 10 सीआर तक का यहाँ पे आपको लोन मैक्सिमम प्रोवाइड कराया जाता है। अगर आपकी प्रॉपर्टी किसी पॉश एरिया में है, किसी बड़े एरिया में है, कोई बंगलो है, तो 10 करोड़ तक का भी लोन आपको यहाँ पे सैंक्शन हो जाता है। वही वही बात है कि यहाँ पे जितनी आपकी प्रॉपर्टी होती है, प्रॉपर्टी का 80% वैल्यू यहाँ पे दिया जाता है। दोस्तों अब हम कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के बारे में यहाँ बात करने वाले हैं जो कि नॉर्मली लोगों के मन में डाउट होता है। तो दोस्तों सबसे पहला डाउट ये होता है, क्या आप ये जो प्रॉपर्टी होता है, जब आप लोन Against Property लेते हो, बैंक उस लोन उस आपके प्रॉपर्टी के अगेंस्ट में आपको लोन प्रोवाइड करती है, तो क्या आप वो प्रॉपर्टी यूज नहीं कर सकते हो? जी हाँ दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये एक टोटली मिथ है, ये गलत कॉन्सेप्ट है। आप उस प्रॉपर्टी को रेगुलरली जैसे यूज कर रहे हो, आप उसका उसमें आप रह रहे हो तो आप रह सकते हो, कोई इशू नहीं है। बाकायदा आपको ये चीज़ का पालन करना है कि आपकी जो ईएमआई जाती है बैंक के अंदर में वो टाइम टू टाइम जानी चाहिए, क्योंकि दोस्तों अगर आप ईएमआई डिफॉल्ट करते हो तो बैंक के पास ये अधिकार होता है कि वो आपकी प्रॉपर्टी को कुछ टाइम के बाद जब्त कर सकता है और साथ में आपके दोस्तों सिविल स्कोर भी काफ़ी डाउन होता है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप प्रॉपर्टी को नॉर्मली यूज कर सकते हो और आप टाइमली ईएमआई अपनी पेमेंट करते रहो। दूसरा क्वेश्चन ये आता है कि आप क्या जो Loans Against Property में पैसा मिलता है, जो भी अगर आपको लोन की वैल्यू होती है उसको आप किसी भी चीज़ के लिए यूज़ नहीं कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे है कि आप कोई भी इलीगल एक्टिविटी, जैसे कहीं किसी आप गलत जगह फंडिंग कर रहे हो, को छोड़ के आप नॉर्मली कोई भी यूज़ कर सकते हो पैसा का। जैसे ही आप Loans Against Property का जो लोन है वो सैंक्शन होता है और आपके अकाउंट में अमाउंट डिसबर्स होता है, तो आप ये अमाउंट को किसी भी पर्पज से, चाहे वो आपके मैरिज के पर्पज से हो या फिर कोई आप कंस्ट्रक्शन कर रहे हो या कोई भी पर्सनल रीजन हो, आप इसको खर्च कर सकते हो। ऐसी कोई भी समस्या इसके अंतर्गत में नहीं आती है। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि ये जो प्रॉपर्टी है क्या सिर्फ ये रेसिडेंशियल के लिए ही लागू होती है या फिर कॉमर्शियल प्रॉपर्टी पे भी लोन दिया जाता है। तो जी हाँ दोस्तों, इसमें कॉमर्शियल और रेसिडेंशियल दोनों प्रॉपर्टी पे लोन दिया जाता है। हालांकि अगर आपके पास कोई कारखाना है, कोई खाली प्लॉट पड़ा है, तो आप उस प्लॉट के बिहाफ पे भी लोन ले सकते हो, उसके बिहाफ पे भी आपको लोन दिया जाएगा। जो भी लोन टू वैल्यू होती है, मतलब जो भी आपकी प्रॉपर्टी होती है उसका जितना भी लोन टू वैल्यू बनता है, अगर आपकी प्रॉपर्टी एग्जाम्पल 50 लाख का है और अगर 30 लाख की वैल्यू अगर आपको बैंक दे रही है तो वो दे सकती है, जितना भी आपका वैल्यू बनता है उसके अकॉर्डिंग वो कैलकुलेट होता है। अब दोस्तों इसके साथ में एक और क्वेश्चन लोगों के साथ रहता है कि क्या ये जो लोन होता है ये उच्च आय वर्ग वालों को ही दिया जाता है। दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले भी बता दिया कि ये जो टोटली सिक्योर्ड लोन है, तो इसमें अगर आपकी इनकम कम भी है और अगर अगर आपके साथ कोई जॉइंट एप्लीकेंट है तो उतना इनकम मैटर नहीं करता है। आपकी जो जो ई एम आई अमाउंट है वो टाइम टू टाइम बाकायदा जाती रहे, इससे बैंक को कोई इशू नहीं है। अगर आपकी इनकम काफ़ी कम है, अगर आप महीने के दस हज़ार से पंद्रह हज़ार भी कमाते हो तो भी ये लोन आपको आराम से मिल सकता है। हालांकि आपका प्रॉपर्टी जो है इसमें मेन देखा जाता है वो रजिस्टर होना चाहिए। दोस्तों मैंने इसमें काफ़ी सारे टॉपिक्स कवर किए हैं कि आप अप्लाई कैसे कर सकते हो, interest rate कितना होता है, क्या-क्या डॉक्यूमेंटेशन इसमें लगता है और बहुत सारे क्वेश्चंस के बारे में मैंने यहाँ पे डिस्कस किया है। लेकिन अभी भी अगर आपको कोई क्वेश्चन यहाँ पे रहता है, कोई भी डाउट रहता है, तो प्लीज़ आप जो है मुझे comment करके बताएं, मैं इसका जवाब जरूर दूंगा। बाकी दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई और इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।